अस्सलाम नमस्कार। मेरा नाम मोइन खान और मैं सभी प्यारी प्यारी माता बहनों का इस चैनल के अंदर स्वागत करता हूँ। दोस्तों, क्या आप परेशान हैं और परेशान हो गए हैं आपके बीच में किसी तीसरे इंसान के आ जाने से? ऐसा बहुत से कपल्स, पति पत्नी, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के बीच में कुछ ऐसा ही हो जाता है जिसके बीच में कोई तीसरा इंसान आ जाता है और उनका रिलेशनशिप, आपसी संबंध खराब हो जाता है, जिससे उन दोनों के बीच में नफ़रत पैदा हो जाती है और दोनों एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। तो आप अगर चाहते हैं ऐसा आपके साथ हो गया है, कोई तीसरे इंसान ने अपनी जगह बना ली है आपके बीच में आकर और आपको उनने दूर कर दिया है, खिलाफ कर दिया है, तो सिंपल सा उपाय मैं आपको बताने वाला हूँ जिसको करते ही किसी भी दो लोगों को आप हमेशा हमेशा के लिए एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा करवा कर उनको एक दूसरे से अलग कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, यदि आप चाहते हैं दो लोगों में अनबन कराना तो दो लोगों को हमेशा के लिए अलग किया जा सकता है, दो लोगों को एक दूसरे से हमेशा के लिए दूर किया जा सकता है, क्योंकि ये उपाय बहुत ज़्यादा आसान है और एक बार इस उपाय को आपने कर लिया तो दो लोगों में अनबन हो जाएगी और दो लोग हमेशा हमेशा के लिए एक दूसरे के खिलाफ हो जाएंगे, एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। यदि आप किसी भी दो लोगों को अलग करना चाहते हैं, आप चाहते हैं दो लोगों में अनबन हो जाए और दो लोग हमेशा के लिए अलग हो जाएं, एक दूसरे से दूर हो जाएं, एक दूसरे के खिलाफ हो जाएं, तो सबसे आसान ये उपाय है। सिंपल सा उपाय, सिर्फ और सिर्फ एक बार इस उपाय को कर लीजिए, दो लोग हमेशा के लिए अलग भी होंगे और एक दूसरे से दूर हो जाएंगे। उन दो लोगों में अनबन इस तरीके से हो जाएगी कि वो मजबूर एक दूसरे से लड़ झगड़ कर अलग हो ही जाएंगे। सबसे पहले आपको करना क्या है, दो लोगों को अलग करने के लिए 21 चोबे लेने हैं, जो कील होती है ना, जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, 21 चोबे, और उनको इस तरीके से जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं बिल्कुल सेम टू सेम इसी दांतों के बीच में उनको दबाना है हल्का सा, और मन ही मन में आपको सच्चे मन से बोलना है उन दोनों का नाम। 21 बार ही आपको नाम बोलना है, जैसे कि जिसको अलग करना है। एक का नाम है सुखी, दूसरे का नाम है ममता, तो सुखी मनुच्चाटन ममता, सुखी मनुच्चाटन ममता, ऐसे 21 बार बोल के इन मुंह में दबाकर मन में बोलना है। फिर इसको हाथ में लेना है सारे किलो, इन पर फूंक मार के इनको ज़मीन में दबा देना है। सिर्फ इतना कर लीजिए, दो लोग में अनबन भी होगी और दो लोग हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे।